नमस्कार दोस्तों, श्री राधे। आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल Jyotish Panchang. मैं अंशुल त्रिपाठी, आपका ज्योतिषविद एवं वास्तु शास्त्री। मित्रों, नवरात्रि उद्यापन कैसे किया जाए, क्यों नवरात्रि के उद्यापन को करना चाहिए, इन सभी महत्वपूर्ण चीजों पे हम इस वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले उद्यापन के शाब्दिक अर्थों को अगर देखा जाए, उद्यापन क्यों किया जाता है, इस पे चर्चा की जाए, तो उद्यापन का मतलब होता है किसी भी पूजा पाठ के अंतिम जो कृत्य होता है जातक के द्वारा, उसके करने की क्रिया को ही उद्यापन कहा जाता है। उद्यापन के इन अर्थों में देखा जाए, जब आपने अपना पूरा काम कर लिया, अपनी पूरी पूजा कर ली, उसके बाद आपने अपना संकल्प पूरा कर लिया, पूर्ण आहुति के तौर पे आप उसको उद्यापन करते हैं, अर्थात एक धन्यवाद ज्ञापित करते हैं भगवान के प्रति, आपकी कृपा से मेरा संकल्प पूरा हुआ। क्यों? क्योंकि बिना भगवान की इच्छा के आप उनकी सेवा भी नहीं कर सकते। तो जैसे आपने कहा कि हम ग्यारह वर्ष नवरात्र रहेंगे, पाँच वर्ष रहेंगे, तीन वर्ष रहेंगे, जैसे आपने उद्यापन मान लिया, उसके बाद आपका संकल्प पूरा हुआ, फिर आप उसके बाद उसका उद्यापन कर रहे हैं। कोशिश करना चाहिए उद्यापन विषम संख्या के बाद में ही करना चाहिए, जैसे तीन पांच वर्ष बाद ही उद्यापन करना चाहिए। उद्यापन करने के लिए कौन से लोग पात्र हैं ये बताया कि ज़्यादातर विषम संख्या में हो या आपने जो संकल्प संख्या ली हो उसके अनुसार आप उद्यापन करें तो श्रेष्ठ है। उद्यापन का क्या अर्थ है इस पे चर्चा हुई। अब हम बात करते हैं उद्यापन को कैसे किया जाए। नौ दिन नवरात्र पूरा होने के बाद आप कन्याओं को घर पर आमंत्रित करके उन्हें यथाशक्ति भोजन और सुंदर सुंदर गिफ्ट उनको प्रदान करें। हमने यथाशक्ति शब्द का प्रयोग किया है। अगर आपके पास कुछ भी नहीं है तो कन्याओं को हलवा पूड़ी, चुनरी, वो भी नहीं है तो गाय के सामने आप एक पूड़ी जाकर रख सकते हैं, इससे भी आपका उद्यापन संपन्न हो सकता है। धर्म कभी भी किसी चीज के लिए अधिकतम बाध्य नहीं करता है। आपने देखा होगा आपके घर जब पूजा होती है, भगवान को वस्त्र चढ़ाने की बात होती है, आपके पास वस्त्र नहीं होता है, रुई में हल्दी लगाकर भगवान को समर्पित किया जाता है या धागे में हल्दी लगाकर भगवान को समर्पित किया जाता है और कहा जाता है, प्रभु आप मेरे वस्त्र को स्वीकारें।
तो मित्रों, यथाशक्ति आपके पास जो भी न्यूनतम है वो दीजिए। अगर आपको भगवान ने, माता रानी ने आपको धन दिया है तो कन्याओं को बुलाइए, उनको वस्त्र दीजिए, उनको पढ़ने के लिए, रोजमर्रा के लिए जो आवश्यक आवश्यकता की चीज़ें हैं, जैसे कलम, कॉपी, बर्तन, जो भी आपके पास चीज़ें हों उनको प्रदान करिए। आते ही सबसे पहला काम करिए कि कन्याओं को चरण धुलने का जो काम है वो जरूर करिए, क्योंकि ये जो कन्याएं आपके घर आई हैं वो साक्षात देवी का ही अवतार है। और उनके चरण को आप पखारिए, धोइए और उसके बाद जल को छिड़किए चारों तरफ, उनके चरणों को धुलिए, फिर उनको उनके स्वादानुसार जो उनको अच्छा लगता हो, जैसे मीठी चीज़ें, हलवा, पूड़ी, तमाम वो आइटम हैं, आप उनको खिलाइए। उनको तेल, इत्र, वस्त्र आदि लगाइए, समर्पित कराइए, नए वस्त्र उनको पहनाइए, उनको चुनरी दीजिए, जो भी आप अधिक से अधिक कर सकते हैं जिससे उनको प्रसन्न करें। माता रानी को जो जो चीज़ें पसंद हैं वो सारी चीज़ें आप दान में शामिल करिए। ब्राह्मण भोजन करवाइए, ब्राह्मणों को भोजन कराना भी आवश्यक माना जाता है। और जिस ब्राह्मण को पूजन कराने के लिए आपने बुलाया है, हवन कराने के लिए, उनको भी वस्त्र आदि दान करके अपने संकल्प को पूरा करें। संकल्प आपका फलीभूत हो चुका हो तो भगवान को हृदय से धन्यवाद दीजिए कि हमने एक संकल्प किया था, आपकी कृपा से यह संकल्प मेरा पूरा हुआ। अगर संकल्प नहीं पूरा हुआ है, उद्यापन का समय आ चुका है, मतलब आपका फल नहीं मिला है और संकल्प पूरा हो गया है, तब भी आप भगवान को धन्यवाद करिए कि कुछ त्रुटि रही होगी उसको क्षमा करके आप मेरे मन में सोचे हुए भाव को पूर्ण करिए, आप मेरी कृपा करिए। तो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है यथाशक्ति जो भी अधिक से अधिक चीज़ें हैं वह आप भगवान को समर्पित करिए। नहीं है तो गाय को एक पूड़ी हलवा खिलाकर भी आप अपने संकल्प को पूरा कर सकते हैं, अपने उद्यापन को पूरा कर सकते हैं। अगर आपके पास सारी चीज़ें हैं तो वो सारी वस्तुएं दान करें, कन्याओं को खिलाएं, ब्राह्मणों को खिलाएं, ब्राह्मण को बुलाकर बाकायदे उनको दान दें और भगवान भगवती के सामने आप नतमस्तक हों और उनकी कृपा के लिए आप अपने आप को कृत्य समझें, धन्य समझें, जिससे माता ने आपसे सेवा प्राप्त की। इसी तरह से आप उद्यापन अपना कर सकते हैं। सबसे महत्वपूर्ण चीज़, विषम संख्या में आपका वर्ष पूरा हो रहा हो तो उद्यापन आपके लिए श्रेष्ठ होगा। अगर विषम नहीं हुआ है तो आपके लिए उद्यापन उतना अच्छा नहीं माना जाएगा। हमारे यहाँ भारतीय संस्कृति में, अपने यहाँ भारतीय संस्कृति में विषम संख्याओं को श्रेष्ठ माना जाता है। तो ये रही एक संक्षिप्त चर्चा उद्यापन के संबंध में। जो लोग उद्यापन करना चाहते हैं इस विधि से सरलतम रूप से उद्यापन कर सकते हैं।
हमने कहा कि कुछ भी नहीं हो, आप गाय को खिलाकर माता रानी के सामने प्रणाम करके भी आप इस कृत्य को पूरा कर सकते हैं। नमस्कार, श्री राधे।
उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो इसे लाइक करना ना भूलें। ज्योतिष और पंचांग से जुड़ी जानकारी हम आपके लिए लाते रहेंगे, तो आपके अपने YouTube चैनल Jyotish Panchang को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन लगातार मिलती रहे।